दोस्तों, आज हम समझने वाले हैं Ferranti effect in power system. What is Ferranti effect, क्या होता है, क्यों होता है, कैसे होता है, इन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में हम लेने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इससे पहले हमने skin effect और proximity effect के बारे में जाना, आज हम समझेंगे Ferranti Effect. तो देखिए, इसमें क्या होता है, आपका जो रिसीविंग एंड वोल्टेज होता है जो आप रिसीव करते हैं और सेंडिंग एंड वोल्टेज जो जनरेट होता है, इसमें रिसीविंग एंड वोल्टेज ज़्यादा हो जाता है सेंडिंग एंड वोल्टेज से। तो ये कब होता है, कैसे होता है, इसे ही हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो देखिए, यहाँ इसको यदि आप सर्किट की हेल्प से, नेटवर्क की हेल्प से समझेंगे तो कुछ इस तरह से मैं रिप्रेजेंट करूँगा कि Transmission Line और ये आपका जनरेटिंग स्टेशन है और ये आपका रिसीविंग एंड है। तो इसको यदि अपने रिप्रेजेंट करें तो इस डायग्राम से समझ सकते हैं, जिसमें ये जो है आपकी Transmission Line उसके लिए है, ये आपका जनरेटिंग स्टेशन है और ये आपका रिसीविंग एंड है। ये सिचुएशन कब आती है? जब लाइट लोड या नो लोड की सिचुएशन होती है, तब ये सिचुएशन पैदा होती है। अब देखिए, ये कब होता है, किस में होता है, तो मीडियम और Long transmission line के केस में Ferranti Effect जो है वो होता है, शॉर्ट Transmission Line के केस में नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि कैपेसिटर जो है वो हम मीडियम और Long transmission line के केस में कंसीडर करते हैं। शॉर्ट Transmission Line के केस में आपका जो कैपेसिटर है ये नेग्लेक्ट कर दिया जाता है, ये कंसीडर नहीं किया जाता। तो चलिए इस डायग्राम की हेल्प से इसको समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ सेंडिंग एंड वोल्टेज और ये जो आपका है वो रिसीविंग एंड वोल्टेज, और बीच में जो ये ब्रांच है इसमें क्या है आपका टोटल इम्पीडेंस है, जिसको मैंने Z से रिप्रेजेंट किया है, R plus J X L. चलिए अब इसको यदि अपने सॉल्व करें तो V S equals to V R plus I C, Z क्या है आपका R plus J omega L, क्योंकि एक्स एल जो है वो ओमेगा एल के इक्वल होता है। तो ये तो आपका कंप्लीट हो गया। Next V S equals to V R plus I C J omega L. अब यहाँ मैंने आर को नेग्लेक्ट कर दिया है क्योंकि मीडियम और Long transmission line के केस में रेजिस्टेंस जो है वो कंपेयर टू इंडक्टिव रिएक्टेंस के कंपैरिजन में बहुत कम होता है, इसलिए इसको मैंने नेग्लेक्ट कर दिया।
नेक्स्ट जो है वो V S equals to V R plus I C. अब यहाँ मैंने आई सी की वैल्यू जो है वो ये ली है। ऐसा क्यों किया, देखिए यहाँ से यदि अपने समझें तो आई सी इसके अंदर फ्लो कर रही है, आई सी का मतलब कैपेसिटिव करंट, तो आई सी जो है वो क्या हो जाएगी, V R divided by Z. अब यहाँ इस नेटवर्क को यदि मैं कहूँ तो यहाँ पाई नेटवर्क है, Y by two Y by two और ये आपका Z है। तो इस पाई नेटवर्क के केस में यहाँ इम्पीडेंस जो है वो y by two है, एडमिटेंस की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया है तो वो आपका y by two है। अब हम जानते हैं करंट जो होती है वो V upon Z होती है। अब वन अपॉन Z क्या होता है, Y होता है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, V into Y लिख सकते हैं। अब यहाँ y by two है तो इसलिए यहाँ मैंने ये लिख दिया और वोल्टेज आपका we are है, तो आई सी की वैल्यू मैंने V R into Y by two लिखी है और बाकी सेम रखा है। अब देखिए we are को मैंने लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट किया तो V S minus V R, और ये जो है इसको आप सोल्व करोगे, आपको कंप्लीट सोल्व नहीं करना, J और J ये दोनों मल्टीप्लाई होते हैं तो माइनस वन आता है। तो यहाँ इसका जो रिजल्ट आने वाला है वो इक्वल टू, इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, V S minus V R equal to minus negative आ रहा है। अब नेगेटिव किसकी वजह से आया, इस कैपेसिटिव रिएक्टेंस की वजह से आया, और नेगेटिव आने का मतलब क्या हुआ, आपका we are ज़्यादा है, इसीलिए ये पार्ट क्या हो रहा है, नेगेटिव हो रहा है। ये तो बात हो गई इस नेटवर्क को सोल्व करने से। अब देखिए मैं इसको फेजर डायग्राम से समझाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ आपकी आई सी जो है वो वोल्टेज से क्या करेगी, कैपेसिटिव करंट क्या होती है, लीड करती है। तो यहाँ यदि आपका we are है रिसीविंग एंड वोल्टेज, तो आर के अक्रॉस जो ड्रॉप होगा वो आई सी की डायरेक्शन में रहेगा, तो इसको हम आई सी इंटू are से रिप्रेजेंट करेंगे। दूसरा, यदि अपने बात करें कि एक्स के अंदर जो ड्रॉप होगी वो क्या होगी, तो क्योंकि करंट आपकी इस डायरेक्शन में है तो लैग करेगी, वोल्टेज जो है वो लैग करेगा, तो इसको हम I C into X L से रिप्रेजेंट करेंगे। ये वाला ड्रॉप जो है वो आपका I C into X L हो गया। अब यदि आप सेंडिंग एंड वोल्टेज की बात करेंगे वी एस, तो वो आपको ये मिलेगा। तो इस फेजर डायग्राम में भी आपको देखने से आइडिया हो गया है कि वी एस जो है वो छोटा है we are से।
तो यही क्या है आपका Ferranti Effect है। इससे आपको पता लग गया कि रिसीविंग एंड वोल्टेज ज़्यादा हो रहा है सेंडिंग एंड वोल्टेज से। क्यों हो रहा है ये भी हमने देख लिया, क्योंकि आपका कैपेसिटिव जो है वो रिसीविंग एंड पर कनेक्ट है, इसकी वजह से कैपेसिटिव करंट फ्लो करेगी। किस कंडीशन में? जब आपका नो लोड या लाइट लोड सिचुएशन है उस कंडीशन में। और ये किस में होता है? मीडियम और Long transmission line के केस में ये इफेक्ट जो है वो रहता है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया है, और यदि कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कभी भी पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।